Good Modi care morning friends, स्वागत है आपका मेरे Modi care YouTube channel Modi care Azadi club में। दोस्तों, अपने किसान भाइयों के लिए आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर के आया हूं, जो कि काफ़ी मेरे पिछले वीडियोस माटी उगले सोना और एक्टिव जाइम का कैसे उपयोग करें, उन वीडियोस को देखने के बाद लगातार कई सवाल आप लोगों के मेरे पास आ रहे थे, जो खास तौर से मेरे साथ खेती में काम करते हैं। तो अपने सारे एक्सपीरियंस के आधार पे मैं आज उनकी कई समस्याओं का इस वीडियो के माध्यम से सॉल्यूशन दूंगा। तो दोस्तों, एक्टिव जाइम और एक्टिव 80 ये दो मेन प्रोडक्ट हमारे पास में आते हैं। एक्टिव 80, इसको मैं एक्टिव 80 ना लिख के एक्टिव 80 गोल्ड लिखूंगा, क्योंकि दोनों में बहुत अंतर नहीं है। लेकिन अगर आप एक्टिव 80 गोल्ड का उपयोग करते हैं तो आपके पास में जो रिजल्ट्स आएंगे वो काफी बेनिफिशियल ही होंगे। इसके साथ में प्लस एक्टिव जाइम, दोस्तों आपकी सारी खेती का काम इन दो से हो जाएगा। तो सबसे बड़ी चीजें आती हैं कि इनको कितना डालना है, कितने एरिया में, क्योंकि लगातार जब इसकी बोतलें कोई किसान लेता है तो वो अक्सर यही नहीं समझ पाता कि इसको कितने एरिया में डालें, कैसे डालें, किन कंडीशन में डालना है, नहीं डालना है, खरपतवार में क्या काम करेगा या ग्रोथ में क्या काम करेगा। तो ये कई छोटे-छोटे लगातार सवालों के जो है मेरे पास फोन आ रहे थे। तो मैं एक कोशिश कर रहा हूं आज आपके सामने इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करने का। इसके बाद भी अगर आपके कुछ डाउट रह जाएंगे तो आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं उनको आगे सॉल्यूशन दूं। तो दोस्तों, सबसे पहले किसान भाइयों को मैं ये क्लियर कर दूं कि ये जो एक्टिव 80 और एक्टिव जाइम है, ये कितने खेत में डालनी है, कितने के लिए बना हुआ है, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है, सारी चीजें आपको मैं दिखाऊंगा। तो अब आप ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से इसको समझिएगा। दोस्तों, एक्टिव 80 गोल्ड और एक्टिव जाइम, इसमें हमारे पास एक एक्टिव 80 भी आता है, लेकिन आप लोग कंफ्यूज ना हो इसलिए मैं केवल आपको एक्टिव 80 गोल्ड बता रहा हूं। ये ज्यादा बेटर चीज है और जब आप ले ही रहे हैं तो थोड़ा ज्यादा बेटर लें। तो एक्टिव 80 गोल्ड और एक्टिव जाइम, इनकी 100 ml में भी पैकिंग आती है, इनकी आधा लीटर में भी पैकिंग आती है। जो मैं चीज बता रहा हूं 100 ml वाली पैकिंग और जो आधा लीटर वाली, यानी कि 100 ml का 5 गुना आधा लीटर में आता है। तो मैं आपको 500 ml के हिसाब से ये दोनों की कंडीशंस बताने जा रहा हूं। मान लेते हैं कि आपके पास 500 ml एक्टिव जाइम है और 500 ml आपके पास एक्टिव 80 गोल्ड है। तो ये कितने खेत में पड़ेगा, कैसे इसको कितने एरिया में डालें, तो आज बड़ा सिंपल मैं आपको बताने जा रहा हूं। चाहे एक्टिव 80 गोल्ड हो या एक्टिव जाइम हो, एक 500 ml की बोतल के लिए, ठीक है, पड़ेगा कंबाइंड, कैसे पड़ेगा वो अलग का मैटर है, कितना पड़ेगा वो पहले समझिए। तो दोस्तों, ये जो 500 ml की बोतल होती है, ये एक 500 ml, 500 ml आपके एक हेक्टेयर के लिए है।
एक हेक्टेयर में आपको 500 ml डालना है। अब ये एक हेक्टेयर कितना होता है, आप इसको लगातार समझते जाइएगा, लगभग 2.5 एकड़। ये आपके ढाई एकड़ के लिए है, एक हेक्टेयर या ढाई एकड़। अब ये एकड़ कितना होता है, कई लोग इसमें भी आपको फर्दर परेशान मिलेंगे। तो कई जगह पे किसानों को एकड़ नहीं पता या हेक्टेयर में उनको नहीं पता, तो वो लोग क्या करते हैं, वो बीघा बिस्वा में चलते हैं। तो हम इसको भी आज ले लेंगे। तो अगर बीघे की बात करते हैं तो कई जगह पे पक्का बीघा, कच्चा बीघा, पक्का बीघा। तो अभी अगर पक्के बीघे की बात करते हैं तो एक एकड़, यहां पे मैं लिख रहा हूं, एक एकड़ में, ठीक है, बत्तीस बिस्वा होता है, यानी कि ये 2.5 एकड़ की बात करें तो लगभग चार बीघा पक्का, ठीक है, चार बीघा पक्का। जो किसान जिनके इधर में पक्का चलता है, कच्चा चलता है, वो उधर के लोग जानते हैं। चार बीघा पक्का में ये आधा लीटर पड़ेगा। अगर उनके यहां पे कच्चा बीघा चलता है तो वो कितना पड़ेगा, तो चार बीघे की जगह दस बीघा कच्चा, ठीक है। अब दस बीघा कच्चा, कच्चे का मतलब क्या हुआ, 500 ml की बोतल है और 10 बीघा कच्चा है। अब अगर किसान, किसी किसान के पास एक बीघा कच्चा है, इसका मतलब क्या हुआ, उसका 50 ml एक बीघा कच्चा में पड़ेगा। अगर उसके पास चार बीघा कच्चा है तो that means 50 into चार यानी 200 ml पड़ जाएगा, ठीक है। अगर एक एकड़ जमीन है आपके पास तो 200 ml ये पड़ेगा, दो एकड़ है तो 400 ml, और अगर ढाई एकड़ है तो इतना। कुछ लोग अगर आपसे बिस्वे में बात करते हैं, छोटी सी क्यारी लगा रखी है उन्होंने, एक वो भी नहीं है, तो मैं आपको बिस्वे में भी ले आता हूं, लगभग 80 बिस्वा, ये 80 बिस्वे में पड़ेगा। तो ये आपको पहले तो ये क्लियर हो जाना चाहिए कि ये आधा लीटर की बोतल जो है ये कितने खेत के लिए बनी है। तो दोस्तों एक हेक्टेयर में आप डाल सकते हो, एक ही बात है, एक रुपया बराबर सौ पैसा। अब आप इसको सौ पैसे में बात करो चाहे आप इसको एक रुपए में बात करो, ठीक है ना। तो एक हेक्टेयर में डाल सकते हो, ढाई एकड़ में डाल सकते हो, चार बीघा पक्के में डाल सकते हो, या दस बीघा कच्चे में डाल सकते हो, या अस्सी बिस्वा।
अस्सी बिस्वा होता है एक हेक्टेयर में। अब आप इसमें कुछ भी, ये लगभग लगभग है, कहीं पे पॉइंट्स का फर्क होता है, लेकिन आप लोग मैथ में ना उलझो, मैंने आपको ये मोटा मोटी हिसाब किताब लगा करके बताया है। तो अगर आपके पास कोई भी हिसाब से, अब इसमें आपको ये देख लेना है कि आपके पास दस बिस्वा है तो कितना डालना है, क्योंकि ये एक मैंने आपको मोटा आइडिया दे दिया, दस बीघा कच्चा या चार बीघा पक्का, ठीक है, ढाई एकड़ या एक हेक्टेयर। अब आपके पास एक हेक्टेयर है या डेढ़ हेक्टेयर है तो जाहिर बात है एक हेक्टेयर और आधा और हेक्टेयर है तो आपको ये 500 प्लस साढ़े सात सौ एम एल लेना पड़ेगा। सबसे पहली चीज ये ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास डेढ़ एकड़ है और आप कहो लाओ आधा ही लीटर डाल दे, तो आपको वो रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे जो मिलने चाहिए। तो ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है कि डोज आपको प्रॉपर देनी है। अगर आप और ज्यादा डोज भी दे रहे हैं तो वो कोई खास आपको फायदा नहीं पहुंचाने वाली है। तो जितनी डोज की रिक्वायरमेंट है उतनी ही आपको देनी है। इतने खेत में आधा एक्टिव जाइम और आधा लीटर एक्टिव 80 इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले तो मैंने आपका ये डाउट क्लियर किया कि ये कितने खेत में पड़ेगा, इसमें मुझे लगता है कि अब कोई संशय किसी को नहीं होना चाहिए। तो साथियों ये क्लियर हो गया मेरे सारे किसान भाइयों को, मुझे लगता है अब ये क्लियर हो गया होगा कि कितने खेत में आपको ये दवाई कितनी डालनी है। अब ये पड़ेगी कैसे, सेकंड जो स्टेप आता है पड़ेगी कैसे, तो इस पड़ेगी कैसे के लिए आप फसलों को दो कैटेगरी में बांट सकते हो। पहला तो आपको ये समझना है या ये दवाई काम क्या करेगी, एक्टिव जाइम। अगर मैं इसको आ, मोटे रूप में आपको समझाऊं तो ये आपकी पौधे की जो ग्रोथ है यानी उसकी वृद्धि को, जैसे छोटे बच्चों को आप अपने दूध देते हैं, काजू बादाम खिलाते हैं, या उनको हॉर्लिक्स बॉर्नवीटा का दिन भर ऐड आता है, आप उन लोगों को वो दिया जाता है, उसी तरीके से उसकी वृद्धि के लिए एक्टिव जाइम, अपनी फसलों की वृद्धि के लिए आपको एक्टिव जाइम का उपयोग करना है। बहुत शानदार प्रोडक्ट है और जादुई रिजल्ट इसके हैं। फसल आपकी कोई भी हो, उसकी ग्रोथ के लिए आपको एक्टिव जाइम देना है। ये तो है पौधे की ग्रोथ के लिए, लेकिन जैसे कहा जाता है कि अगर आपको अच्छी ग्रोथ लेनी है और आपकी मट्टी में अगर दम नहीं है, बात समझिएगा, आपकी फसल है लेकिन उस मट्टी में अगर पोषक तत्व नहीं है या बाकी चीजों की कमी है या वो मट्टी खुद में बेजान है, तो आपको वो मट्टी से अच्छी फसल नहीं मिल, मिल सकती है। तो उसके लिए एक्टिव 80 गोल्ड, ये जो एक्टिव 80 गोल्ड है इसका मेन काम है आपकी जमीन, ये आपकी जमीन को सुधारता है।
तो आपको यह भी क्लियर हो जाना चाहिए कि एक्टिव 80 गोल्ड ये आपकी जमीन के लिए है, एक्टिव 80 जाइम ये आपकी पौधे की ग्रोथ के लिए है। अगर आपकी जमीन भी अच्छी होगी, आपका पौधा उसमें या फसल जो भी लगी है, अगर अच्छी जमीन होगी तो ही अच्छी वृद्धि हो पाएगी। अगर अच्छी वृद्धि चाहिए तो ये चीज को कुछ लोग क्या करते हैं, सर खाली एक्टिव जाइम डाल लें, आप कर सकते हो, खाली एक्टिव 80 गोल्ड डाल लें, आप वो भी कर सकते हो। अगर आपकी जमीन अच्छी है और पौधों को तत्व ना मिले तो क्या अच्छी फसल होगी? कतई नहीं होगी। और अगर आपकी फसल आपने खूब अच्छा बीजा डाला, उसमें सारे टॉनिक डाले और आपकी मट्टी बेजान थी तो भी उसमें नहीं होगा। तो मैं ज्यादातर जितने भी जगहों पर मैंने जिन भी जिलों में काम किया है तो मैं इन दोनों चीजों पर बराबर फोकस करता हूं। और मेरी किसानों को ये रिक्वायरमेंट है कि आप भले छोटे टुकड़े में ट्रायल करें, जैसे मैंने बताया 80 बिस्वे के लिए है, आप दो बिस्वे में ट्राई करो, ठीक है ना। तो आप दो बिस्वे में ट्राई करो, थोड़ा सा लीजिए आप दो बिस्वे की दवाई, हम लोग उनको वही खेत में ही नाप करके एमएल के हिसाब से पहले ट्रायल के लिए दे देते थे, और जब रिजल्ट आता है तो वो हम लोगों को पूरी की पूरी बोतलों का ऑर्डर देते थे। तो है क्या कि एक्टिव 80 गोल्ड आपकी जमीन को अच्छा करेगा, एक्टिव जाइम आपकी पौधे की फसल को जो बढ़ोतरी है उसको अच्छा करेगा। यहां समझने वाली एक बात है, एक्टिव 80 गोल्ड का कभी भी स्प्रे नहीं करना है। खाली एक्टिव 80 गोल्ड यानी केवल अगर आपका एक्टिव 80 गोल्ड है तो इसका स्प्रे कभी भी नहीं करेंगे फसल पे, कोई भी फसल हो। आपको ये सख्त ध्यान रखना है, सावधानी रखनी है कि केवल एक्टिव 80 गोल्ड का स्प्रे नहीं करेंगे, आपकी फसल को नुकसान हो सकता है। ये जमीन के अंदर का चीज है, ये जमीन के ऊपर से इसका कोई लेना देना नहीं है। कई किसान ये भी करते हैं कि उनको जाइम बोल के आए, वो कहे जमीन वाला आइटम दे दो, जमीन में तो लगाया ही, ऊपर से उन्होंने स्प्रे कर दिया। तो स्प्रे इसका आपको नहीं करना है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसका स्प्रे केवल एक्टिव 80 गोल्ड का, इसके साथ जाइम मिला के स्प्रे होगा, ठीक है। अगर इसको नहीं मिला रहे हैं तो इसको प्लेन में इसको आप स्प्रे नहीं करेंगे। इसी तरीके से जैसे आप प्लेन इसका स्प्रे नहीं करेंगे, ऐसे ही सादा एक्टिव जाइम का भी स्प्रे आपको नहीं करना है। हालांकि ये काम करेगा, ये बिल्कुल नहीं करना है। ये आप डालेंगे तो रिजल्ट देगा, लेकिन अगर आप इसमें इसको प्लेन कर रहे हैं और इसको नहीं ऐड कर रहे हैं तो इसका वो रिजल्ट जो आपको मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आप इसको प्लेन, सपोज आप एक खेत में जितना स्प्रे कर रहे हैं, या मैं मान के चलता हूं पचास, एक टंकी आप डाल रहे हो, एक टंकी आप स्प्रे करके आ रहे हो, ठीक है, इसका, तो अगर आप इसको प्लेन डाल रहे हैं तो उस टंकी में अगर आप नॉर्मल इसको मिला करके आप स्प्रे कर रहे हैं, इसकी पांच सात एम एल आपने मिला लिया और इसकी आपने बीस एम एल मिला लिया, तो आपका जो रिजल्ट आएगा, अगर आप एक्टिव 80 गोल्ड को नहीं मिलाते हो तो यही डोज आपको डबल करनी पड़ेगी, तब जाके आपको सेम रिजल्ट मिलेगा। तो अगर ये आपकी एक कॉस्ट कटिंग कर देता है एक्टिव 80 गोल्ड, क्योंकि ये एक एक्टिवेटर के रूप में है, ये जिस भी दवाई में आप मिलाएंगे, चाहे खरपतवार में आप मिला रहे हो, चाहे आप कीटनाशक में मिलाएंगे, चाहे आप किसी ग्रोथ में मिलाएंगे, जिस दवाई में आप एक्टिव 80 को मिला देंगे, ये कम लागत में उसके रिजल्ट को इंक्रीज कर देता है। एज ए कैटलिस्ट ये काम करता है उत्प्रेरक की तरीके से, एक्टिवेटर इसको इसीलिए बोला जाता है। इस क्वालिटी का एक्टिवेटर, मोदी केयर की क्वालिटी का एक्टिवेटर फिलहाल मार्केट में नहीं है। तो आपको ना तो प्लेन इसका स्प्रे करना है, ना आपको प्लेन इसका स्प्रे करना है। तो ये चीज एक और डाउट क्लियर हो गई। फसल कोई भी हो, दोनों का अलग अलग स्प्रे नहीं होगा, दोनों को मिक्स करके स्प्रे होगा। तो मिक्स करके कैसे स्प्रे करेंगे आप, मैं वो बताता हूं। तो बात आती है दोस्तों स्प्रे करने की कि आ, स्प्रे किन फसलों पे होगा, पहले तो हमको ये समझना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको अपना, क्योंकि बहुत सारी फसलें होती हैं, शायद मैं सबका नाम ना ले पाऊं, लेकिन उदाहरण के थ्रू आपको समझ लेना है। जैसे कि सपोज गेंदा हुआ, ठीक है, फूलों की खेती में कोई भी फूल हो, ठीक है, गेंदा, गुलाब या कोई भी टाइप का फूल है, फूल हो गए, आपकी सब्जी हो गई, जैसे आ, करेला है आपका, आपका भिंडी है, लौकी है, तुरई है, या आपका खीरा, ककड़ी वगैरह जो भी आइटम है जो सब्जी की कैटेगरी में आ जाती है, बैंगन हुआ, इस तरीके की जितनी भी चीजें हैं जो आप कह सकते हो बहुत ऊंचा नहीं है और आपको क्विक रिजल्ट दे रहे होते हैं। मतलब कि सब्जी हर तीसरे दिन, भिंडी आप हर तीसरे दिन तोड़ करके खेत में ले जाते हो, बैंगन हर दूसरे तीसरे दिन आप तोड़ करके ले जा रहे हो। एक तो कैटेगरी, या फूल, आप फूलों की खेती कर रहे हैं तो हर दूसरे तीसरे दिन आप माल को तोड़ के मंडी भेजते हो। एक तो इस तरीके की फसलें होती हैं। दूसरी फसल की अगर मैं कैटेगरी की बात करूं तो दूसरी वो होती है जैसे गेहूं हो गया, जैसे धान हो गया, जिसे फसल कहते हैं, या गेहूं, धान और इस तरीके की जो आप तीन या चार महीने का आपका टाइम लेता है और एक बार में आपका गन्ना हुआ, वो साल वाली जो फसलें होती हैं, तो इनमें आपका स्प्रे नहीं करना है आपको, वो रिजल्ट आपको नहीं मिलेंगे। उनमें डालना कैसे है वो अलग बात है, पहले मैं आपको सब्जी और फूलों में बता दे रहा हूं, तो आप मेरा मतलब समझ रहे होंगे। अब इसमें मैं कई फसलों के अलग अलग नाम नहीं ले रहा हूं, तो आपको मोटा हिसाब समझ में आ गया होगा कि किन फसलों में इसका कैसे स्प्रे करना है। तो जो स्प्रे की बात आ रही है वो उन्हीं फसलों में कितने कितने दिन पे देना है वो अभी मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले स्प्रे कैसे होगा। तो एक पीठ पे टांगने वाली टंकी आती है, अभी हम स्प्रे की बात कर रहे हैं, जमीन में डालने की अभी हमने कोई बात नहीं की है। तो स्प्रे में जब आपकी फसल छोटी हो, उसमें छोटा सा मतलब पौधा आपका, आप देखें कि पहला स्प्रे कब करना है ना, तो अब लगभग चार से पांच इंच का हो जाए, आठ दस पत्ती आ जाए, कोई भी पिपरमिंट वगैरह हो गया, इन सब में आलू में है, इनमें सब में बड़े शानदार रिजल्ट हैं। तो पहला स्प्रे आपको कब देना है, जब आपका पौधा लगभग पांच से छह इंच का हो जाए। स्प्रे में देना कैसे है, जो पीठ पे टांगने वाली टंकी होती है। बढ़िया रिजल्ट के लिए आपको मैं बता रहा हूं कि एक्टिव जाइम, और ये हो गया आ, गोल्ड, यही एक्टिव 80 गोल्ड, 80 गोल्ड। तो ये आपको कैसे स्प्रे करना है, जो पीठ पे टांगने वाली टंकी होती है ये ज़्यादातर जगहों पे 15 और 16 लीटर में अवेलेबल होती है। कुछ जगहों पे मैंने ये भी देखा है कि वो मोटर वाली चलने लगी है, उनमें ज़्यादा माल आ जाता है तो उसकी कैपेसिटी ज़्यादा होती है। लेकिन मैं आपको फिलहाल जो बताने जा रहा हूं वो 15 लीटर की टंकी के हिसाब से बताने जा रहा हूं। अगर आपकी 15 लीटर की टंकी है तो आपको एक्टिव जाइम कि तो इसको आप किसी और भी दवाई के साथ आप मिला सकते हैं, अगर पौधे में हल्का फुल्का कोई दिक्कत है तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर रहेगा कि कभी भी आप कोशिश करें कि कीटनाशक इसके साथ ना मिलाएं। अगर आपको कीटनाशक के लिए डालना है तो कैसे डालेंगे वो अलग से बताएंगे, मैं अभी बता रहा हूं जब आपका पौधा इतना है और उसमें कोई भी तरह का कोई रोग नहीं लगा है और आप चाहते हो कि ये आगे अच्छा चलता जाए, तो उस दशा में एक्टिव जाइम एक टंकी में यानी 15 लीटर के हिसाब से आप इसकी 25 एम एल मात्रा ले लीजिए। दोस्तों कंपनी इसकी 15 से 20 एम एल कहती है, लेकिन प्रैक्टिकली चूंकि हम लोगों के खेतों में कई तरह की दिक्कतें हैं और थोड़ा दवाई वेस्ट हो रही है और ये दवाई का किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं है, जो पावरफुल रिजल्ट्स होते हैं, क्योंकि किसान का अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो फसल दर फसल आपके रिजल्ट सुधरते जाते हैं। लेकिन अगर आप जिसे कहते हैं ना, किसान कहता है कि वो मार्केट की दवाई तो ला ला करके लोकल डालता रहेगा, लेकिन जब हम उसके पास जाते हैं दवाई देने के लिए तो उसे हमारे पहले ही स्प्रे में रिजल्ट चाहिए। अगर हम रिजल्ट नहीं दे पाएंगे तो वो नहीं करेगा। तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ग्रोथ अच्छी आएगी। चूंकि इधर उधर डालने का तरीका या जो भी चीजें, तो 25 एम एल आपको एक टंकी में 15 लीटर वाले में ये डाल लेना है। और एक्टिव 80 गोल्ड जो मैं बात कर रहा हूं, आधा लीटर वाली बोतल है, उसमें से आपको वो नापने वाले उसमें से आठ एम एल, आठ एम एल आप कर सकते हो, दस एम एल कर सकते हो, इससे दस एम एल से ज्यादा नहीं करना है इन एनी कंडीशन। तो 25 एम एल आपको एक्टिव जाइम लेना है और 8 एम एल आपको ये लेना है, और ये आप शाम को स्प्रे करेंगे। अगर गर्मियों के दिन है तो आप 5 बजे के बाद जब सूरज थोड़ा सा गर्मी उसकी कम हो जाती है, उसका असर कम हो जाता है, तब ये शाम को स्प्रे करेंगे आप, ठीक है। कभी भी आप इसको, और जाड़े के दिन में जब अच्छा खासा जाड़ा चल रहा है, जनवरी वगैरह का है, तो आप इसको दिन में भी कर सकते हैं, क्योंकि उतनी तीखी धूप नहीं होती है। जब बहुत तीखी धूप होती है तो वो इसके रिजल्ट को थोड़ा सा डाउन कर देती है। इसलिए हम लोग ऐसा बताते हैं कि आप इसको अगर थोड़ा ठंडक वाले माहौल में स्प्रे करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि हम सुबह भी कर सकते हैं, लेकिन तुलना में सुबह करने के आप अगर शाम को करोगे, क्योंकि उसको फिर वो पूरी रात मिलेगी और वो पत्तियां उसको अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाएंगी, तो सुबह तक ओस में वो पूरी एक कवरिंग उसमें अच्छे से हो जाती है। तो मेरी सलाह आपको यही है, फॉर बेटर रिजल्ट्स, अच्छे रिजल्ट के परिणाम के लिए शाम को आप स्प्रे करें ग्रोथ के लिए। ये तो बात हो गई दोस्तों एक्टिव जाइम की और एक्टिव 80 गोल्ड की, इन इस तरह की फसलों के लिए जो सब्जी बेल्ट या फूल और सब्जी में आती हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों कि जैसे गेहूं, धान वगैरह इस तरह की जो फसलें हैं या गन्ना वगैरह है, इस टाइप में अगर आप इसको यूज करें तो कैसे करें, आइए जानते हैं उसका तरीका। तो दोस्तों अब बात आती है गेहूं धान वगैरह में। तो गेहूं है, धान है, इस तरीके की जो आपको गल्ला वाली जो सब्जियां मतलब फसल है, उसमें आपको 200 एम एल, ठीक है, 200 एम एल आपको एक्टिव 80 गोल्ड लेना है, 200 एम एल आपको एक्टिव जाइम लेना है। ये 200 एम एल कितने खेत के लिए बता रहा हूं, ये बता रहा हूं एक एकड़ के लिए।
मैंने आपको पहले ही बताया था ढाई एकड़ की है। अगर आपका दो एकड़ है तो आप 400 सौ एम एल चार सौ एम एल लेंगे। आपको क्या करना है कि एक एकड़ यानी बत्तीस बिस्वा बत्तीस बिस्वा, या आप ये कह सकते हैं कि 1.6 बीघा, जो भी आप जिस भी रूप में आप समझना चाहें आप समझ सकते हो, बात लगभग एक ही है, रुपया और पैसे वाली बात है। 200 ml आपको एक्टिव 80 गोल्ड लेना है, 200 ml आपको एक्टिव जाइम लेना है। एक एकड़ के लिए ये डोज आपको बता रहा हूं। अब आपको करना क्या है, सपोज आप इसमें यूरिया डालते हो, ज्यादातर किसान जो मैंने प्रैक्टिकली देखा है वो बीस एक बीघा पक्के में एक बोरा डाल देते हैं, कई जगह वो डेढ़ भी डालते हैं और कुछ जगहों पर एक एकड़ में भी किसान डालता है। आप इतने खेत में, मेरे कहने से घटाना बढ़ाना नहीं है, मेरे कहने से आपको इतना करना है, क्योंकि अलग-अलग जगहों पे यूरिया और डीएपी का कुछ लोग गोबर की भी खाद डालते हैं तो वो यूरिया थोड़ा कम डालते हैं, कुछ लोग केवल यूरिया और डीएपी डालते हैं तो वो उसको उसी तादाद में ज़्यादा डालते हैं। तो आप जितना डालते हो, बात समझ लीजिएगा, मान लिया आप एक एकड़ में डाल रहे हैं 50 किलो, 50 केजी, 45 किलो की बोरी होती है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं उदाहरण, मान लिया आप 50 किलो डाल रहे हैं तो आपको क्या करना है कि 200 ml आप लेंगे एक्टिव 80 गोल्ड, 200 ml आप लेंगे एक्टिव जाइम, और जो 50 किलो आप यूरिया डाल रहे थे या डीएपी डाल रहे थे इसकी मात्रा अब आपको 50 से कम कर देनी है और आपको लेना है 35 किलो। 35 किलो आप इसको लेंगे। आपने एक खेत में पहुंचना है, खेत में पहुंच करके जब खेत आपका नम हो, एकदम सूखे खेत में नहीं डालना है, खेत में आपके नमी होनी चाहिए, या अगर थोड़ा बहुत उसमें हल्का फुल्का कीचड़ भी है तो भी चलेगा, नम, नमी बहुत ज़रूरी है, मस्ट है, रिजल्ट आपको तभी मिलेगा। तो अगर आपके खेत में नमी है, आप खेत में पहुंचते हैं, खेत के बाहर आपने एक प्लास्टिक की पल्ली बिछाई, उसमें आप अपना यूरिया या डीएपी जो भी आप उस समय डालने जा रहे हैं तो वो आप डालेंगे, उसमें आप 50 किलो की जगह 35 किलो यूरिया आप लेंगे, या डीएपी डालने जा रहे हैं तो आप डीएपी लेंगे, दोनों में आप मिला सकते हैं, ठीक है। बचा हुआ अगर आपको फिलहाल जो आपको डोज कम करा रहे हैं, अगर आपको कहीं 19-20 कमी लग रही है तो ये जो आपने 15 किलो बचाया है आप बाद में छिड़क दीजिएगा, लेकिन फिलहाल आपका काम इतने से हो जाएगा, क्योंकि हम जो आपकी इधर लागत बढ़ा रहे हैं तो इधर भी आपकी बचत आनी चाहिए। तो आपने ये कम कर देना है, क्योंकि ये अपने आप में एक कैटलिस्ट है। अगर आप इसको 50 किलो में ही डालेंगे तो ये 50 किलो यूरिया ये हर चीज की पावर को बढ़ाता है। अब आपका ये 50 किलो 70 किलो का काम कर जाएगा तो आपके खेत के लिए ये हानिकारक हो जाएगा। तो इसके लिए आपने ये 35 किलो लेना है। अब आपने 200 ml ये और 200 ml ये थोड़ा थोड़ा करके यूरिया को या डीएपी को पल्ली पे बिछाया, थोड़ा थोड़ा करके आप डालेंगे और हाथ में कोई पन्नी वगैरह पकड़ के उसको आप धीरे धीरे मलते रहेंगे। तो आपको एक साथ 200 ml ऊपर से नहीं डालना है, अगर आप डालेंगे तो वो यूरिया में एकदम तली में चला जाएगा, फिर आप अच्छे से मिला नहीं पाएंगे। तो आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा ढक्कन से कर करके डालना है और आपको हाथों से अच्छे से मिला लेना है। आपका यूरिया या डीएपी बिल्कुल भी गलेगा नहीं। कई किसानों का कहना होता है जी ये डालेंगे तो यूरिया गल जाएगा, कभी नहीं गलता है, हम बहुत खेतों में डलवा चुके हैं। तो ये हुआ इसका तरीका गेहूं धान टाइप में। ये आपको, और ये आपको क्या करना है कि जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो आपको जाना है और बिल्कुल छिड़कते हुए आपको चले आना है। तो ये पूरे खेत में आप जो आपका दवाई डालने वाला बंदा होता है वो जाएगा और इसको जाकर के अच्छे से पूरे खेत में लगभग बराबर रूप से, समान रूप से डाल दें। ये आपको पूरा प्रोसेस जब आप यूरिया या डीएपी डालते हैं, जैसे ज़्यादातर मैंने देखा है कि अगर मान लीजिए गेहूं की फसल है या आप धान ले रहे हो, तो ज़्यादातर किसान क्या करता है, दो बार यूरिया एक बार डीएपी ले रहा होता है, डालता है खेत में। तो आप तीन बार अगर ये चीज़ें डाल रहे हो तो आप जब यूरिया डाल रहे हैं यूरिया में मिला दीजिए, जब आप डीएपी डालें तो डीएपी में मिला दीजिए, फिर आप यूरिया डाल रहे हैं तो यूरिया में मिला दीजिए। जब जब आप यूरिया या डीएपी डालेंगे तो तीन बार ही मैक्सिमम डाला जाता है, कई जगह दो बार डाला जाता है। आप दो बार डाल रहे हैं तो मच बेटर है। तो आप ये डालेंगे, ये लगभग आप ये भी समझ सकते हैं कि 25 दिन पे आपको डाल देना है, ठीक है ना। तो इस हिसाब से ये आपकी मैंने दोनों तरह की फसलें कवर कर दी, जो सब्जी वाली हैं और जो आपकी फूल वाली हैं। इसके अलावा गेहूं धान टाइप का जो अनाज की कैटेगरी में आ जाता है, तो इससे आपको ये समझ जाना है। अब बात कर लेते हैं जैसे कि कुछ स्प्रे वाली हो गई, ठीक है, जैसे बड़े आम वाम है तो आम में वही सारा सिस्टम है, वहां पे अमूमन जो टैंकर्स होते हैं तो टैंकर में वही पीठ वाला रेशियो चलेगा। अगर आप 20 ml वो डाल रहे हैं, 25 ml, 25 ml जाइम ले रहे हैं, तो 8 से 10 ml आप एक्टिव 80 गोल्ड भी ले सकते हैं या एक्टिव 80 प्लेन भी ले सकते हैं। मैं आप कंफ्यूज ना हो तो मैं केवल एक्टिव 80 गोल्ड की बात कर रहा हूं। एक्टिव 80 गोल्ड मिलाइए और कोई भी फसल हो किसी भी तरह की उसमें आप डाल दीजिए। खास एक ध्यान, अगर किसी भी फसल में कोई भी फूल हो, सब्जी हो या आपकी गेहूं धान वगैरह हो, जिस समय बाली आने की शुरुआत हो रही होती है, बाली आपकी जब बनने लगेगी उस समय पे अगर आप कोई भी फसल या सब्जी पर इसका स्प्रे कर सकें, ये आपकी चॉइस है, अगर आप उस पे स्प्रे कर देंगे तो आपको बहुत शानदार रिजल्ट मिलने लगेंगे। इसके अलावा जैसे जब आप सब्जी तोड़ रहे होते हैं, कोई भी तरह की सब्जी आपने जब फसल की तुड़ाई चालू हो जाती है तो आप हर 10 दिन पे इसका स्प्रे कर सकते हैं, क्योंकि नए नए फूल आ रहे होते हैं और वो कन्वर्ट हो रहे होते हैं आपके फलों में, सब्जियों में। तो उसको आप तोड़ रहे हैं तो जो नए नए आ रहे हैं उनको लगातार पोषण मिल पाना, नहीं तो आप देखेंगे कि शुरुआत में तो आपका बहुत तेज ग्रोथ निकलेगा। अब आप सोच रहे हो अगला हम 25 दिन में डालें तो इधर तो आपके जो हैं वो तैयार होकर के मंडी चला गया, लेकिन बीच का जो फसल होगा उसको वो न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। तो एक आपका रिदम बना रहे तो आप हर 10-12 दिन के अंतराल पे सब्जियों में जब फसल आनी शुरू हो जाए तब आप लगातार इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं अगर कीटनाशक वगैरह में आपके पौधे में कोई रोग वगैरह लगाए तो क्या करना है। उस दशा में मैं आपको तरीका बता देता हूं। तो दोस्तों कोई भी आपके फसल में रोग लग गया है, अब आप उस पर कीटनाशक डालने जा रहे हैं, या पहले कीटनाशक की बात करते हैं, कंफ्यूज नहीं करेंगे। अगर आप कीटनाशक डाल रहे हैं उस समय पे आप एक्टिव जाइम नहीं डालेंगे। आप क्या करेंगे, मार्केट से जो भी थोड़ा सा पौधे का टुकड़ा लेके गए, आसपास की जो दुकान वाला है उसको आपने बता दिया कि भैया इतनी टंकी का मुझे माल दे दो, ये बीमारी है पौधे में, ये रोग लगाए या ये कीड़ा लगाए, वो आपको जो भी दवाई लिख करके दे रहा है तो जितनी टंकी का वो माल देगा आपको कि इसको खेत में स्प्रे कर दीजिएगा, ठीक है, कीटनाशक वगैरह के लिए मैं आपको बता रहा हूं। तो उस हर टंकी में आपको एक्टिव जाइम नहीं डालना है, केवल आपको उसकी दवाइयां लेनी है। उसने बोला चार टंकी का माल इसमें डालना है, तो आप चार, एक टंकी में आठ एम एल एक्टिव गोल्ड के हिसाब से आठ चौक बत्तीस, लगभग आपने तीस बत्तीस एम एल ले लिया नापने वाले उससे, और आपने उस दवाई में मिला लिया, एक जगह पे तैयार किया, एक बड़े लोटे में तैयार किया और चार गिलास आपने उसमें कर लिया, और हर टंकी में एक एक गिलास डाल करके आपने चार टंकी का मटेरियल तैयार कर लिया। तो जब भी आप कीटनाशक डालेंगे तो प्रति टंकी, प्रति टंकी आठ से दस एम एल गोल्ड आपको मिला लेना है। उस समय आप ये नहीं डालेंगे। अब बात आ जाती है कि इसको कब डालना है। जब आप ये डाल लेंगे तो पांच से सात दिन में आपकी कीटनाशक दवाई जो है, जो दस दिन का काम होता था वो आपका सात दिन में निपट जाएगा, बशर्ते आप दवाई अच्छी दुकान से लाइएगा। कई जगहों पे ये भी होता है कि दवाई अक्सर बहुत लोकल या बहुत सस्ते के चक्कर में आप भैया सस्ती दे दो, इतने रुपए की दे दो, तो आपको दवाई से समझौता नहीं करना है, मार्केट से अच्छी दवाई लाइए, उसमें प्रति टंकी आठ से दस एम एल आप एक्टिविटी गोल्ड मिला दीजिए, और जब वो हो जाए उसके सात से आठ दिन बाद फिर से आप तब कीटनाशक नहीं डालना है, एक्टिव जाइम लीजिए, क्योंकि कोई भी आप जब उसको एक जहर देते हैं, कोई भी फसल है, आपने कीड़ा मारने का दिया लेकिन वो फायदेवर तो नहीं था, वो जहर था, तो उसके बाद फसल में एक हल्का सा डाउन आता है, तो वो डाउन का जो असर है, जो फसल हल्की सी मुरझाती है, उसका असर ना लंबा टिके, इसके लिए आप एक्टिव जाइम प्रति टंकी वही 25 एम एल लिया और उसमें 8 एम एल ये मिला लिया और आपने लगभग कीटनाशक डालने के 8 से 10 दिन बाद आपने इसका स्प्रे कर दिया। आपकी फसल जो हल्का सा मुरझाई थी कीटनाशक वगैरह की वजह से, उसमें एक ताजगी आएगी और उसमें एक ताकत आएगी। तो ये आपको ऐसे करना है। तो आइए आगे का बात जानते हैं। तो अब बात करते हैं खरपतवार। जैसे आपके खेत में कुछ खरपतवार वगैरह हो जाती हैं, उस दशा में क्या करना है, तो हम बात करते हैं खरपतवार नाशक। जब आप कोई भी खरपतवार नाशक लाएंगे तो जितनी भी टंकी का ला रहे हैं, जब आपने कीटनाशक डाला तो आपने क्या करना था कि इसको आपको मैंने बताया 8 से 10 एम एल मिलाना है। लेकिन जब आप खरपतवार नाशक लाएंगे तो यही दवाई जो अभी आपने इतना 8 से 10 एम एल डाला था, ये दवाई अब आप 25 से 30 एम एल प्रति टंकी, इसमें कोई संशय नहीं है। खरपतवार जो अनचाही घास है जिसकी वजह से हमारी फसल की ग्रोथ में प्रॉब्लम आ रही होती है, तो वो हम घास हमारे इसमें ना उगे, उसके लिए हम लोग खरपतवार नाशक डालते हैं। खरपतवार नाशक में प्रति टंकी दवाई आप मार्केट से लाओगे, modicare किसी तरह का कोई भी खरपतवार नाशक नहीं बनाता। ये मेरे पास लगातार फोन आता है, सर हमारे में ये खरपतवार आ गई है, ये आ गई है, मैं कौन सी दवाई डालूं। और ये पॉसिबल नहीं हो पाता है काम के सिलसिले में कि हर समय हम उन लोगों का फ़ोन उठा करके उनको पूरा डिटेल में बता पाएँ या समझ पाएँ, क्योंकि कई जगह मीटिंग में बैठे होते हैं। तो यहाँ से आपको चीज़ें क्लियर होगी। खरपतवार नाशक दवाई मार्केट से लाए, 25 से 30 एम एल प्रति टंकी आपको सुबह स्प्रे करना है। ये आप सुबह स्प्रे करेंगे जब धूप निकलने जा रही है। जब आपको किसी चीज की ग्रोथ के लिए करना है तो आप शाम का स्प्रे करेंगे। जब आपको किसी तरीके का डैमेज वाला चीज करना है, ये आप सुबह स्प्रे करेंगे जब धूप निकलने जा रही है। इसी तरीके से आ, कोई भी चीजों में जब आप डालेंगे तो आप देखेंगे राउंड अप वगैरह में ये दवाई मिलाएंगे आप, बहुत शानदार रिजल्ट आएगा। और जो खेत आपको जैसे मान लीजिए 25 दिन छोड़ना पड़ता है डालने के बाद, तो अब आपको वही खेत आप 15 दिन बाद भी आप देखेंगे आपके खेत की कंडीशन अच्छी हो गई है। तो कोई भी तरह का खरपतवार नाशक वगैरह आप डाल रहे हैं तो उसमें ये आप डाल देना है। तो दोस्तों ये सारी जानकारी मैंने आप लोगों को ध्यान में रख करके बनाई है। इसके अलावा अब भी जो आपके सवाल रह गए हों वो आप नीचे कमेंट में डालिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि बचे कुचे जो कुछ भी थोड़े बहुत सवाल रह गए होंगे उनके जवाब मैं आपको उस नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो आप ये वीडियो अपनी टीम में जो भी लोग खेती से रिलेटेड काम कर रहे हैं उनको ये वीडियो भेजें। और जो आपके क्षेत्र के किसान भाई हैं, आप, क्योंकि किसान जितनी मेहनत करता है दोस्तों, अगर वो नहीं होगा तो हम लोगों का काम नहीं बनेगा और अन्न उगा रहा है और सबसे ज़्यादा परेशान है। तो अगर आप उसको ये वीडियो ऐसे भी भेज देते हैं, भले आप modicare में काम करें ना करें, आप खुद खेती कर रहे हैं या नहीं कर रहे, अगर आप उसको modicare के ये प्रोडक्ट्स की जानकारी देते हैं तो आपको बहुत एक पुण्य का भी काम है, वो भी मिलेगा। इसके अलावा अगर किसी को दवाई मिलने में असुविधा हो रही है क्योंकि आपको दुकानों पे नहीं मिलेगी, तो मेरा मोबाइल नंबर है seven four double nine zero six four nine four three, ये मेरा मोबाइल नंबर है और मेरा नाम है आयुष्मान अवस्थी। दोस्तों, मैं modicare में अगर बात करूं तो करीब 2017 से काम कर रहा हूं और खेती पे मैंने बहुत काम किया हुआ है। जहां कहीं भी मैं भारत में कई जगह तक, इवन मैं लखनऊ में रह रहा हूं, कर्नाटका वगैरह तक, गुजरात तक, महाराष्ट्र वगैरह में मैं लगातार ये दवाई, हरियाणा में मेरी दवाई जाती है। तो जिन लोगों को भी कभी भी दवाई मिलने में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरा ये नंबर नोट कर लें, चौहत्तर नौ सौ नब्बे चौंसठ नौ सौ तैंतालीस। ये 2008 से ये मोबाइल नंबर मेरे पास है, कोई चेंज नहीं हुआ है और ना कोई ऐसा काम किया है कि ये नंबर भविष्य में चेंज करना पड़े। तो आपको ये दवाई आसानी से उपलब्ध हो जाएगी, कोरियर के माध्यम से ओरिजिनल दवाई आपके पास आएगी। और बाकी किसी तरह की कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है, अगर आप इस पे अपनी कोई भी आपकी क्वेरी है तो वो आप डाल देंगे तो मैं उसका आपको रिप्लाई कर दूंगा। फ़ोन शायद हर समय ना उठ पाए तो आपकी जो भी चीज़ है वो आप इस पर कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और अब आपको modicare के लेटेस्ट और भी खेती के और बाकी भी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। modicare में किसान भाइयों के लिए एक दो वीडियोस मैं अभी आपके लिए बहुत जल्दी और लेकर के आने वाला हूँ। तो thank you very much, thanks.